Hello, welcome to my YouTube channel. UP PCS J pre 2022 का जो exam हुआ है उसके कट ऑफ की बात करते हैं। तो कट ऑफ जो है कितना जाएगा, अब ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पेपर पूरा हो चुका है, पेपर सबने दे दिया है। अब जो है आंसर्स भी सबने ऑलमोस्ट टैली कर लिए हैं। जिन्होंने अभी तक आंसर्स टैली नहीं किए हैं वो एंड स्क्रीन में वीडियोस के लिंक आ जाएंगे, वो वहाँ से जा कर के अपने आंसर्स टैली कर सकते हैं। कट ऑफ पे जाने से पहले हम थोड़ा सा ट्रेंड देखेंगे और उससे भी पहले हम एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं आप लोगों से। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन पहले सब सबसे पहले पहुंचे आप तक, और साथ में आप कमेंट और शेयर भी कर लीजिए क्योंकि ये जो चैनल है इसमें काफ़ी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आती हैं। Most of the informative content सबसे पहले डालने की कोशिश करता हूँ, तो जितनी भी इंफॉर्मेटिव कंटेंट्स हैं वो आपसे मिस ना हो, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अब देखते हैं हम कट ऑफ जो अभी बताने से पहले हम 2016 की बात करते हैं। 2016 में जो वैकेंसीज थी 220 वैकेंसीज थी और इसका जो कट ऑफ गया था 286 कट ऑफ गया था। तो 2016 में 20 वैकेंसी थी, दो सौ छियासी कट ऑफ गया था और ये दो सौ छियासी कट ऑफ गया था जब आपकी माइनस मार्किंग नहीं थी, माइनस मार्किंग नहीं थी। तो साढ़े चार सौ में से यानी कि 450 मार्क्स में से जिन्होंने दो सौ छियासी नंबर स्कोर किया था उसका सिलेक्शन पक्का हो गया था यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से ओबीसी में जिन्होंने 273 नंबर का स्कोर किया था उनका सिलेक्शन हुआ था, एससी में 233 और एसटी में 178, फीमेल कैंडिडेट्स का सिलेक्शन दो सौ चौरासी नंबर पे हुआ था। अब बात करते हैं 2018 की। 2018 में कट ऑफ घट करके 208 हो गया, वैकेंसी बढ़ गई तो कट ऑफ तो घटना ही था। देखो वैकेंसी जब बहुत ज़्यादा हो गई थी तो वैकेंसी ज़्यादा हो गई तो उसी रेशियो में इन्होंने प्रीलिम्स के कैंडिडेट सिलेक्ट कर लिए, ठीक है, क्योंकि वैकेंसीज के रेशियो में ही प्रीलिम्स के कैंडिडेट सिलेक्ट होते हैं एक तरह से। तो 610 हो गया था तो एक तरह से 208 था और पहली बार लोगों को यहाँ पे माइनस मार्किंग का सामना करना पड़ा। तो जिन लोगों ने अपने एक्सपेक्टेड आंसर्स भी लगा दिए, हालांकि ऐसा नहीं कह सकते कई सारे एग्जाम्स में माइनस मार्किंग होती है तो लोगों के दिमाग में रहा होगा ये, लेकिन फिर भी ये कहते हैं पहली बार हुआ था तो लोगों ने मार मार्क किए आंसर और बाद में उन्हें समझ में आई उनकी गलती। तो 208 मार्क्स जो है इसका जो है सिक्योर हो गया था साढ़े चार सौ में से जनरल कैटेगरी का, ओबीसी का 189 में से साढ़े चार सौ में जिसके 189 मार्क्स आए तो ओबीसी में उसका सिलेक्शन हो गया था। जनरल गर्ल्स में भी 208 का ही रहा था, एससी एसटी में 235 का कट ऑफ गया था। टोटल 610 वैकेंसीज थी 2018 में। अब बात करते हैं 2022 में। तो 2022 का जो कट ऑफ है मेरे हिसाब से 220 के आसपास होना चाहिए।
220 के आसपास इसलिए होना चाहिए कि वैकेंसीज भी इसमें जो है, वैकेंसीज खाली 220 ही वैकेंसीज हैं। तो 220 वैकेंसीज में जिन्होंने 220 के अराउंड जो है स्कोर किया है वो लोअर मतलब मिनिमम 220 तो होगा। जिन्होंने 250 तक किया है जनरल कैटेगरी में वो सेफ जोन में है, यानी साढ़े चार सौ में जिनके 250 आ रहे हैं वो सेफ जोन में है। 220 तक सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि इस बार जीएस का पेपर भी थोड़ा टफ आया है और जो लॉ का पेपर है उसमें भी ऑप्शन में बड़ा कंफ्यूज किया है। काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें ऑप्शन है, तो जो ऑप्शन में भी ऐसे ऑप्शन है जिनमें मल्टीपल चॉइस में मल्टीपल सिलेक्शन, चार ऑप्शन है तो चार में पहला और दूसरा इससे रिलेट मैच करते हुए तीन तीन ऑप्शन सही है, दो दो ऑप्शन सही है, फिर आपको तीसरे ऑप्शन के लिए और तीसरा ऑप्शन टिपिकल थोड़ा दे दिया तो तीसरे ऑप्शन में आपको बड़ा दिमाग लगाना पड़ा। तो इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा हैं। जब इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं तो ये होते हैं टाइम कंज्यूमिंग। जब ये टाइम कंज्यूमिंग होते हैं तो बाकी क्वेश्चन, क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग भी होते हैं और छोड़ भी नहीं सकते हैं क्योंकि भाई नंबर का सवाल है, ठीक है। और दूसरा अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल अफेयर से जो क्वेश्चन आए हैं जो नहीं पढ़ के गए थे उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई होगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इसका जो सेफ कट ऑफ है दो दो सौ पचास है वैसे, लेकिन 220 पे मेरे हिसाब से कट ऑफ जाना चाहिए। ओबीसी का कट ऑफ 205 से 215 जाना चाहिए, क्योंकि 205 से 215 और सेफ जोन अगर ओबीसी बात करें तो 240 तक, दो सौ, दो सौ अड़तीस, दो सौ चालीस जो है ओबीसी का सेफ जोन आ जाता है। 240 ओबीसी का सेफ जोन है। एससी एसटी का सेफ जोन है यही 200 के करीब एससी एसटी का सेफ जोन आ जाएगा यहाँ पे, और 200 के करीब एसटी का भी सेफ जोन होगा। और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का स्कोर भी लगभग 245 के करीब जो है वो सेफ जोन, 240-45 जो है वो सेफ जोन होगा। लेकिन 205 से 215 में ईडब्ल्यूएस का भी सिलेक्शन, ओबीसी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी लगभग बराबर ही है, लगभग समान एक, एक जैसे ही मार्क्स आएंगे तो इनका हो जाएगा। तो ये है हमारी फाइनल कट ऑफ की एनालिसिस, जो 300 इसमें 90 क्वेश्चन जिन्होंने जनरल में और 40 क्वेश्चन जिन्होंने जीएस तक में सही कर लिए, यानी कि 180 और 40 220, उनका सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ हैं। 220 न्यूनतम कट ऑफ और 250 जिन्होंने कर लिया वो अपने आप को सेफ जोन में पाएँ। लेकिन 220 मुझे लगता है इस बार टच करेगा, 220 या 225 इससे ऊपर शायद, यानी यहाँ तक जिन्होंने स्कोर किया है वो अपने आप को रेस में माने और अपनी तैयारी ना छोड़ें और लगे रहें, मेंस की तैयारी में जुट जाएं। 250 जिन्होंने कर लिया है वो 100% जुट जाएं तैयारी में। सबको मेरी बेस्ट ऑफ लक है। और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि notification आप तक पहुंचे सबसे पहले। Thank you for watching us.